विषय हिंदी, कक्षा तीसरी, कविता क्रमांक तीन, रेलगाड़ी, कवि सोनी विद्याशंकर सिंह। सुप्रभात बच्चों, आज हम एक नई कविता पढ़ेंगे। तो पहले आप मुझे बताओ, बच्चों आप घूमने के लिए बाहर जाते हो तो बच्चों आप घूमने के लिए किसमें जाते हो? कौन सा व्हीकल का उपयोग करते हो? कोई कार से जाता है, कोई विमानों से जाता है, लेकिन ज़्यादातर लोग बाहर घूमने जाने के लिए रेलगाड़ी का उपयोग करते हैं। तो आज हम रेलगाड़ी इस कविता में छोटे छोटे बच्चों ने जो रेलगाड़ी बनाई है उसके बारे में पढ़ेंगे। कविता क्रमांक तीन, रेलगाड़ी, कवि सोनी विद्याशंकर सिंह। आओ हम सब खेले खेल, मिलकर सभी बनेंगे रेल, करती जाती फुक फुक रेल, आती देखो झुक झुक रेल, स्टेशन आया रुक रुक रुक, आओ हम सब खाए कुछ, जो जी चाहे प्रेम से खाओ, लेकिन पहले पैसे लाओ, बज गई सीटी चलेगी रेल, बैठो जल्दी बढ़ेगी रेल, दूर अभी तो जाना है, बाट जोहते नाना है, सरपट दौड़ लगाती रेल, झुक झुक करती जाती रेल। रेलगाड़ी इस कविता में बच्चों ने अपने खेल में रेलगाड़ी बनाई है और वो एक दूसरे से कह रहे हैं, आओ हम सब एक साथ खेलें और सभी मिलकर रेल बनेंगे। रेल मतलब रेलगाड़ी यानी ट्रेन बनेंगी। बच्चे खेल खेल में फूक फूक और झुक झुक करके रेलगाड़ी की आवाज़ें निकाल रहे हैं और बीच बीच में बच्चे स्टेशन आया मान के रुकते हैं और सब मिलकर उसी स्टेशन पे कुछ खाते हैं। जो आगे लड़की खड़ी है वो कहती है, जो तुम खाना चाहते हो बच्चों वो बड़े प्रेम से खाओ, लेकिन पहले पैसे लाओ। जैसे सीटी बजी वैसे वापस रेलगाड़ी आगे चल पड़ी। आगे जो बच्ची खड़ी है वो बोल रही है कि जल्दी बैठ जाओ, नहीं तो रेलगाड़ी चली जाएगी। अभी हमें बहुत दूर जाना है क्योंकि हमारे नाना जी हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। रेलगाड़ी सरपट सरपट करके यानी टेढ़ी मेढ़ी दौड़ लगा रही है और झुक झुक करके आगे बढ़ रही है। बच्चों को बहुत मज़ा आ रही है और बच्चे बहुत खुशी से खेल रहे हैं। तो बच्चों अभी आप बताओ कविता कैसी लगी आपको? अच्छी लगी होगी ना?